हेलो दोस्तों, this is Abhishek Priyadarshi from Mumbai, Maharashtra. दोस्तों, मैं आपको बस यही इतना बताना चाहता हूँ कि मैंने अभी हमारे एक सर हैं, Akash Pandey सर, यूट्यूब पे भी उनका एक चैनल है Akash Pandey नाम से, और Unique Civil नाम से उनकी एक रजिस्टर्ड फर्म है। तो मैंने क्या किया था, मैंने अपना कोर्स चालू किया था autocad टू डी और थ्री डी का। तो इनके थ्रू हमें पता, यूट्यूब के थ्रू हमें पता चला था, हम इनसे कांटेक्ट हो पाए थे। तो उन्होंने अपना चैनल बताया था, चैनल पे ही कि सिविल सिविल जो भी कर रहा है, डिप्लोमा या फिर बीटेक जो भी हो रहे हैं, और अगर आईटीआई कर भी कर रहा है कोई, अगर आईटीआई के बाद तो ड्राफ्टिंग की जॉब भी पाते हैं लोग। तो उसके ज़रिए हमें पता चला था, काफ़ी चीज़ें इन्होंने बताई थी सिविल टू डी थ्री डी के बारे में। इन्होंने अपना रेरा का बिल्डिंग बाय लॉ, उसके बाद वास्तुशास्त्र, इन सब चीज़ों पे भी डिस्कस किया था हम लोग से, और इसके थ्रू भी प्रोजेक्ट बताए थे। इनके खुद के कुछ दो तीन लाइव प्रोजेक्ट थे जिसमें हम लोग को भी पार्टिसिपेट करने का मौका मिला था, और एक बहुत अच्छा एडवांटेज था हमें इनके साथ में काम करने का। और उसके साथ ही साथ ये twenty four into seven available रहते हैं। अगर हमें कभी भी कहीं भी दिक्कत होती है, इनकेस अगर कोई भी सॉफ्टवेयर से रिलेटेड दिक्कत हुई या फिर कुछ सीखने से रिलेटेड दिक्कत हुई, तो तुरंत मैसेज करते हैं, तो विद इन वन आवर्स तो वो रिप्लाई मिल जाता है। और अगर देखा जाए तो फिर बहुत सपोर्टिव थे, बहुत कम, बहुत नॉर्मल, बहुत ओपन इंसान थे, और कोई दिक्कत भी नहीं थी, क्योंकि नॉर्मली अभी ये खुद एक कंपनी में लगे हुए हैं, काम कर रहे हैं और अपनी खुद की कंपनी भी चला रहे हैं। तो अगर कहीं से आप सीखते हैं autocad टू डी या थ्री डी, तो अगर कहीं इंस्टीट्यूट में जाते हैं तो वो नॉर्मली आप लोगों को सिर्फ़ और सिर्फ उसके यूज़ बताते हैं, उसके बारे में बताते हैं कि हाँ क्या कैसे हो रहा है, फिर उसके बाद में जो फिर टूल्स वगैरह हैं वो सब बता देते हैं। लेकिन इनके साथ में एक बेटर एक्सपीरियंस हमारा ये था कि हमें पूरा प्रॉपर गाइडेंस मिला इनका, प्रैक्टिकल लाइफ में कैसे चीज़ें को लेके आना है, वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग कैसे काम करना है, बिल्डिंग बाय लॉस जो भी चीज़ें हैं और क्या कैसे क्या डायमेंशन रहती हैं कॉलम बीम की, और उसके बाद प्लॉट में जो स्पेस बचता है, जैसे कॉर्नर सेक्शन हो गया तो उसको कैसे यूटिलाइज़ करें, उसके बाद में autocad कंप्लीट टू डी बनाने के बाद में उसको थ्री डी में कन्वर्ट करना, और उसके बाद में उसमें कैसे डोर और विंडो वगैरह ये सब एडजस्ट करते हैं, वेंटिलेटर वगैरह, फिर उसके बाद में उसके अंदर कैसे हम लोग लाइट्स वगैरह को यूज़ करते हैं, कैसे एडजस्ट करते हैं, ये सारी चीज़ें भी कंप्लीट मिली थी हमें, जो कि हमने सोचा नहीं था कि autocad में लाइट्स वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन हमें इन सर के वजह से बहुत सपोर्ट मिला, इनका बहुत अच्छा रिस्पांस था। और मैं बस आपको यही सजेस्ट करूँगा कि भाई कुछ भी हो, अगर तुम कहीं से कर रहे हो तो वहाँ का कोर्स कंटेंट पता कर लो, और कोर्स कंटेंट पता करने के बाद में आप एक बार सर से कंसल्ट कर लो कि सर आप क्या बताएंगे, आपका कोर्स कंटेंट क्या है। इससे क्या होता है ना, इससे ये होता है कि भाई तुम्हारा उनका कोर्स कंटेंट क्या है वो इंस्टीट्यूट का और इनका कोर्स कंटेंट क्या है मिल जाता है। और जहाँ से आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलता है आप उस उनके थ्रू करो। और मैं तो भाई यही सजेस्ट करूँगा कि ये खुद कंपनी में लगे हुए हैं तो एक अच्छा इंटरेक्शन होता है कंपनी वालों का कि भाई इंटरव्यू में कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें इंटरव्यू में autocad से रिलेटेड पूछी जा सकती हैं, ये सारी चीज़ें आपको सर बताएंगे, आपको कोई इंस्टीट्यूट में नहीं बताएगा। और अगर आप इंस्टीट्यूट सोच जाएंगे भी, सोचेंगे कि ये भाई autocad कर लिया चलो जॉब लग जाएगी, तो भाई जॉब के बेनिफिशियल्स अगर देखें तो अगर तुम्हारे पास नॉलेज है तो तुमको जॉब डेफिनेटली मिलेगी, तुमको कहीं यहाँ वहाँ भागना नहीं पड़ना पड़ना है। और उसके बाद में सर ने हमारा प्रॉपर गाइडेंस भी लिया था कि इन केस अगर कोई दिक्कत होती है किसी को तो वो आ, कहीं भी हम लोग को एडजस्ट कर सकते हैं। autocad जो अगर फ्रेशर भी हैं तो इनके साथ में बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था हमारा। मैं खुद एक फ्रेशर हूँ और मैं अभी फ़र्स्ट टाइम ही autocad कर रहा था, तो मेरे को अच्छा खासा कंप्लीट आ गया है, बहुत अच्छी नॉलेज है। अगर मैं अपना खुद का भी डिज़ाइनिंग का वो ऑफिस सोच वो खोला हुआ हूँ तो मतलब तीन चार प्रोजेक्ट मैंने भी किए हुए हैं लोगों के। अभी उसी के साथ साथ बस सिर्फ मेरे को इनकी ही हेल्प मिली थी, सिर्फ सर की ही मैं एक जगह पे कंसंट्रेटेड था, जो ये बताते थे मैं वो पूरा काम करता था रेगुलर इनकी वर्कशीट से रिलेटेड, और उसके अंदर जो भी प्लान हमें मिला हुआ था हम उससे रिलेटेड काम करते थे। कोई डाउट आता था हम लोग पूछते भी थे आपस में ही, ग्रुप में भी या फिर सर को पर्सनल मैसेज करके। भाई और मेरे ओपिनियन से तो यही है कि अगर आप जहाँ पे आपको ज़्यादा बेनिफिट मिले, जहाँ पे आपको कम फीस में अच्छी खासी बेनिफिट मिल रही हो, चीज़ों के बारे में पता चल रहा हो और उसको डे टू डे लाइफ में civil engineer को कैसे यूटिलाइज़ करना है, कैसे करना है उसको इम्प्लीमेंट, की सारी चीज़ें जहाँ से पता चल रही हैं, हम तो कहते हैं भाई आप वहाँ से करो, है ना। और मैं ये गारंटी लेता हूँ कि आपको Unique Civil, जो कि यूट्यूब पे चैनल है Unique Civil के नाम से, Akash Pandey के भी नाम से है, दो चैनल है, ये सर का ही है हमारे। और आप, मैं चाहूँगा कि आप इनके थ्रू ही आप एक बार चले जाएं, वीडियो देखें, वहाँ पे ट्यूटोरियल पड़ी हुई है, हमारी डेमो क्लास भी पड़ी हुई है, और इवन कोई दिक्कत नहीं है, कोई इशू नहीं है उससे रिलेटेड। अगर आपको नहीं भी करना है तो आप एक बार कंसर्न कर लीजिए कि सर कहाँ से करें, कैसे करें। अगर आप नहीं भी ऑनलाइन करना चाहते हैं, ऑफलाइन करना चाह रहे हों, क्योंकि कुछ लोग होते हैं कि ऑनलाइन से ज़्यादा ऑफलाइन प्रेफर करते हैं, लेकिन मेरा तो भाई यही एक्सपीरियंस है, सर खुद पुणे में रहते हैं, वहीं पे जॉब करते हैं, मैं मुंबई से हूँ, तो डेली इन लोग का आना जाना नहीं था, लेकिन मैंने ऑनलाइन ही किया है, गो टू मीटिंग ऐप से ही हम लोग पूरा हुआ था। और उसके बाद में ओपन डिस्कशन भी चलते हैं, वीक में एक बार या दो बार हमारा डेली लाइव क्लासेस होते हैं। तो उसमें क्या होता है, लाइव क्लासेस तो हमें डेली मिलते हैं, उसके रिकॉर्डिंग भी हम लोग को मिलते हैं, प्रॉपर नोट्स भी हम लोग को मिलते हैं, लेकिन जो हमारे लाइव सेशन होते हैं, डाउट सेशन, तो उसमें सर से बात करते हैं। तो autocad से रिलेटेड अगर civil engineer के बारे में कुछ और ही बातें करनी रहती हैं तो हम लोग ओपनली पूछते हैं। सर को थर्टीन प्लस सॉफ्टवेयर्स के बारे में नॉलेज है, और वो नॉर्मली जो हम लोग को सिखाते हैं वो autocad है, revit है, staad.pro है, revit revit का तीनों पोर्शन आता है, एम ई पी स्ट्रक्चर और सॉरी आर्किटेक्ट, ये तीनों पार्ट कवर करते हैं। उसके बाद में etabs भी सिखाते हैं, rcc भी सिखाते हैं, safe भी सिखाते हैं सर। और उसके बाद 3dsmax, फिर प्राइमावेरा, ये सब भी आप सर कवर करते हैं। और नॉर्मली जो भी इंस्टीट्यूट में फ़ीस है उससे बहुत ही कम फ़ीस है इनकी। और जो भी कोर्स कंटेंट है, आप एक बार कोर्स कंटेंट को मंगा के देखिए, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा और साथ में करने का भी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। लाइव प्रोजेक्ट इंसान जब करता है तो बहुत अट्रैक्टमेंट होता है, पता चलता है कि भाई गलतियाँ कहाँ पे हैं, चीज़ें कहाँ पे हैं। मैंने बस सिर्फ और सिर्फ autocad सॉफ्टवेयर किया हुआ है और सर के थ्रू ही किया हुआ है। और मैं खुद की अपनी एक कंपनी भी चला रहा हूँ डिज़ाइनिंग की, मेरा खुद का रजिस्टर्ड है विकास प्राधिकरण से। मैं खुद वहाँ से जो भी आर्किटेक्ट हैं वो वर्क देते हैं हमें, हम करके देते हैं उनको। तो हाँ, पे उतना नहीं मिलता है, लेकिन अभी autocad के बेसिस से देखा जाए तो नॉर्मली जो सर की फ़ीस होती है autocad की वो नियर अबाउट 800 से 1200 ज़्यादा नहीं है। तो एक एडवांटेज ये भी है आपके लिए कि भाई फ़ीस कम है और चीज़ें भी मिल रही हैं, आपको प्रॉपर कंटेंट मिल रहा है, 2D से 3D, 3D से उसके बाद मॉडलिंग डिज़ाइनिंग, फिर उसके बाद इलेक्ट्रिकल, ये सब काम आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। आप प्लीज़ सर से कांटेक्ट करिए और फिर उनके चैनल को यूट्यूब पे आप देख भी सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगा तो ठीक है, नहीं तो वेल एंड गुड। आप जानिए, आपका काम जानिए। फिर आप सिविल स्टूडेंट हैं, आप खुद भी समझ सकते हैं कि सिविल की कितनी क्राइसिस है, क्या हो रहा है इंडस्ट्री में, क्या नहीं हो रहा है। और आजकल तो बहुत फ्रॉड काम हो रहा है, बहुत कंसल्टेंट्स के चक्कर में। तो इसी वजह से प्लीज़ कहीं अच्छी जगह पे देखिए, कुछ अच्छा करिए, बाकी आपकी मर्ज़ी। फिर जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।